Redmi वालों ने फिर से एक सस्ते में 4G phone को लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम रखा है Redmi A1 Plus। Redmi A1 का सक्सेसर रहने वाला है Redmi A1 Plus। 2GB 32GB वाला वेरिएंट का जो प्राइस रखा है सेवन थाउजेंड रुपीज अभी आपको फ्लिपकार्ट में मिल जाएगा। देखो भाई, फोन का प्राइस सस्ता रहने वाला है। इस सस्ते के चक्कर में अगर आप गलत फोन परचेस कर लोगे तो पछताओगे आप। ऐसे भी इस फोन को मैं काफी दिनों से थोड़ा हेवी में टेस्ट कर रहा हूँ, मुझे तो पता चल गया ये फोन मेरे हिसाब से कैसा होने वाला है। अगर आप जानना चाहते हो Redmi A1 Plus आपके हिसाब से कैसा होने वाला है, क्या ये फोन सेवन थाउजेंड रुपीज में वैल्यू फॉर मनी होने वाला है कि नहीं, चलिए दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाता हूँ। शुरुआत करते हैं इस फोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। आप भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। देखो यार, Redmi A1 का जो डिजाइन था सेम डिजाइन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। पॉलीकार्बोनेट का फ्रेम रहने वाला है, पीछे की तरफ पॉलीकार्बोनेट यूज किया है, हार्ड पॉलीकार्बोनेट रहने वाला है। यहाँ पर फिंगरप्रिंट का निशान या क्रैशेस वगैरह नहीं आता है। और कैमरा का जो बाम है वो ना के बराबर रहने वाला है। यहाँ पर एक चीज आपको देखने को मिल जाएगा जो है फिंगरप्रिंट सेंसर, बहुत ही फास्ट रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो, टैप करो तुरंत ओपन हो रहा है। लेकिन यार फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए वही वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आ रहा है। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन आपको थोड़ा सा मोटा देखने को मिल जाएगा, लेकिन प्राइस पॉइंट की तरफ देखा जाए ये चलता है यार, क्योंकि मैं कहने वाला हूँ फोन का जो डिजाइन है भाई प्राइस पॉइंट के हिसाब से एक नंबर रहने वाला है। डिस्प्ले के मामले में जो फोन है कंजूसी नहीं किया है, बहुत ही अच्छा सा डिस्प्ले ऑफर कर रहा है प्राइस पॉइंट के हिसाब से। साइज की तरफ देखा जाए 6.52 इंच HD plus resolution के साथ आ रहा है, आईपीएस एलसीडी पैनल रहने वाला है, नॉर्मल सा 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ आ रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जिटर वगैरह नहीं देखने को मिलता है। स्क्रॉलिंग यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है। 400 निट्स का ब्राइटनेस रहने वाला है। जब इस फोन को मैं आउटडोर में यूज करता हूँ या डायरेक्ट सनलाइट पर यूज करता हूँ, ब्राइटनेस का कमियां मुझे नहीं मिलता है। यहाँ पर रहने वाला है वाइड वाइन एल थ्री का सर्टिफिकेशन। आप ओटीटी प्लेटफॉर्म में फुल एचडी में कंटेंट वगैरह नहीं देख पाओगे, लेकिन आप यूट्यूब का वीडियो को फुल एचडी में देख सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो कलर आ रहा है एचडी प्लस रेजोल्यूशन के हिसाब से जबरदस्त रहने वाला है, क्योंकि अगर आप मूवी या वीडियो वगैरह ज्यादा देखते हो ये जो फोन है आपको निराश नहीं करेगा डिस्प्ले के मामले में। लेकिन ये चिपसेट की तरफ देखा जाए जो फोन है भाई नॉर्मल यूजर के लिए बना हुआ है, मीडियाटेक की तरफ से आता है ए ट्वेंटी टू चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट रहने वाला है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू गीगाहर्ट्ज में, और ये जो चिपसेट बना हुआ है ट्वेल्व नैनोमीटर पर। यहाँ पर जो जीपीयू देखने को मिलेगा power V R G E eight three two zero GPU के साथ आ रहा है। अगर आप नॉर्मल गेम खेलते हो ये जो फोन है आपके लिए मस्त रहने वाला है। अगर आप गलती से इस फोन में फ्री फायर इंस्टॉल कर लोगे तो ये जो फोन है भाई हैंग करना स्टार्ट कर देगा। आप यहाँ पर देख सकते हो ऐप ओपनिंग में यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्लो देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर टाइमिंग जो है थोड़ा ज्यादा ले लेता है। मेरे पास जो वेरिएंट रहने वाला है two GB thirty two G वाला variant L P D D R four X RAM के साथ आ रहा है। टू जीबी रैम के हिसाब से यहाँ पर जो रैम मैनेजमेंट देखने को मिलता है वो टू गुड रहने वाला है, क्योंकि कुल मिलाकर मैं बताने वाला हूँ ये जो फोन है भाई नॉर्मल यूजर के लिए अच्छा है, क्योंकि अगर आप गिफ्ट करना चाहते हो आपका मम्मी पापा या एक ऐसे यूजर को जो डे टू लाइफ यूज में फोन को नॉर्मल यूज करता है, उसके लिए जो फोन है परफेक्ट रहने वाला है। और एक चीज में जो फोन है भाई परफेक्ट रहने वाला है जो है कैमरा में, फोन के पीछे की तरफ रहने वाला है डुअल कैमरा सेटअप। प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है यहाँ पर 8 मेगापिक्सल और 0.8 मेगापिक्सल का क्यूवीजे सेंसर रहने वाला है। फोन की बैक कैमरा का वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। फुल एचडी में आप 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे और उसके हिसाब से जो क्वालिटी निकल कर आ रहा है मैं तो कहने वाला हूँ ठीक ठाक रहने वाला है। अगर आप ऑटो फोकस की तरफ नोटिस करोगे यहाँ पर ऑटो फोकस में आपको थोड़ी सी डिले देखने को मिल जाएगा और अदर्स क्वालिटी की तरफ देखा जाए ठीक ठाक रहने वाला है। ऐसे भी कुछ पिक्चर सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। 8 मेगापिक्सल के हिसाब से यहाँ पर जो क्वालिटी निकल कर आ रहा है वो जबरदस्त रहने वाला है। फोटो खींचने के टाइम अगर आपका हाथ थोड़ी सी सेक हो जाता है यहाँ पर फोटो जो ब्लरी से आता है क्योंकि यहाँ पर ऑटो फोकस इतना अच्छा नहीं मिलता है। फोटो खींचने के टाइम आप फोन को थोड़ा स्टील में रख दीजिए। अगर आप फोटो में बेटर कलर लेना चाहते हो तो जो एच डी आर ऑप्शन रहता है उसको आप ऑल टाइम ऑन करके जरूर रखना। ऐसे भी सेल्फी कैमरा की तरफ देखा जाए जो फोन आ रहा है 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। 5 मेगापिक्सल के हिसाब से या प्राइस की तरफ देखा जाए ठीक ठाक रहने वाला है। स्किन टोन का कलर को इतनी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं करता है। स्टेबलाइजेशन आपको भाई नहीं देखने को मिलेगा। ऐसे भी इस प्राइस में कोई भी फोन के अंदर आपको स्टेबलाइजेशन नहीं देखने को मिलता है। कुछ फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। 5 मेगापिक्सल के हिसाब से क्वालिटी ठीक ठाक रहने वाला है। डायनामिक रेंज को इतने अच्छी तरीके से मैनेज नहीं करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो स्किन टोन का जो कलर आ रहा है वो ठीक ठाक रहने वाला है। पोर्ट्रेट मोड का कुछ फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। क्वालिटी ठीक ठाक रहने वाला है। मुझे बहुत ही पसंद आया है क्योंकि इस फोन में जो फोटो या वीडियो आता है वो ठीक ठाक रहने वाला है भाई। प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको निराश नहीं करेगा। फोन की अदर स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 के साथ आ रहा है और यहाँ पर गो एडिशन रहने वाला है म्यू यूआई का। गो एडिशन मतलब ये जो फोन है भाई स्टॉक एंड्रॉइड का फील देने वाला है। यहाँ पर प्री इंस्टॉल ऐप वगैरह नहीं मिलता है और यहाँ पर ढेर सारे फीचर्स के साथ नहीं आता है। यहाँ पर क्लीन यूआई रहने वाला है। अगर आपको ज्यादा फीचर्स वाला फोन नहीं चाहिए ये जो फोन है भाई आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है। फिर भी अगर आप इस फोन को प्रो यूजर की तरह यूज करना चाहते हो तो इसका tips and tricks video already मेरा सेकंड चैनल के ऊपर अपलोड हो चुका है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा या स्क्रीन पर मिल जाएगा। आप ये वीडियो खत्म होने के बाद वीडियो को देख सकते हो। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा इस फोन में आप एसडी कार्ड को लगा सकते हो, उसी के साथ साथ आप dual four G VoLTE SIM card को यूज कर सकते हो। ये जो फोन है भाई फोर जी फोन रहने वाला है, लेकिन यहाँ पर फोर जी प्लस का सपोर्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर ई एम आई का डिफॉल्ट डायलर मिलता है, बहुत ही आराम से कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हो। सारा लेवल विद इन लिमिट रहने वाला है। हैप्टिक फीडबैक यहाँ पर मस्त मिलता है। फोन में three point five M audio jack रहने वाला है, सिंगल माइक भी है। सिंगल माइक के हिसाब से जो क्वालिटी निकल कर आता है वो अच्छा रहने वाला है, आपको निराश नहीं करेगा। इस फोन में मिलता है सिंगल स्पीकर। सिंगल स्पीकर के हिसाब से जो क्वालिटी निकल कर आता है बहुत ही अच्छा है। अगर आप फुल वॉल्यूम में म्यूजिक सुनोगे तो फोन जो है वाइब्रेट नहीं करता है। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। हाँ, मुझे पता है आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा है फोन का बैटरी बैकअप कैसा रहने वाला है। देखो यार, बैटरी एम्पियर की तरफ देखा जाए जो फोन आ रहा है फाइव थाउजेंड एमएच बैटरी के साथ इनबॉक्स टेन वाट का एडेप्टर रहने वाला है। माइक्रो यूएसबी का पोर्ट मिलता है, यहाँ पर आपको थोड़ी सी निराश करेगा, लेकिन भाई बैटरी चार्ज होने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लेता है।
जैसे बैटरी चार्ज होने के लिए ज्यादा टाइम लेता है, इसका बैटरी ड्रेन होने के लिए भी ज्यादा टाइम लेता है। स्क्रीन ऑन टाइम यहाँ पर लगभग सेवन आवर्स के आसपास में यहाँ पर मिल जाएगा। उसके हिसाब से तो मैं कहने वाला हूँ अगर आप फोन को नॉर्मल यूज करोगे डेढ़ दिन आराम से निकल जाएगा। बैटरी बैकअप के मामले में जो फोन है आपको निराश नहीं करेगा। तो चलिए दोस्तों आप बात करते हैं इस फोन को सेवन थाउजेंड रुपीज पे करके परचेस करना चाहिए कि नहीं। देखो भाई जो फोन है नॉर्मल यूजर के लिए बना हुआ है। अगर आप नॉर्मल यूज करना चाहते हो इस प्राइस रेंज में भाई एक परफेक्ट फोन रहने वाला है, आपको स्टॉक एंड्रॉइड का फील देने वाला है। इसका कैमरा क्वालिटी भी अच्छा है प्राइस पॉइंट के हिसाब से। डिजाइन या बिल्ड क्वालिटी के मामले में जो फोन है वह सॉलिड रहने वाला है। डिस्प्ले का क्वालिटी भी अच्छा रहने वाला है। अगर आप मूवी या वीडियो वगैरह ज्यादा देखते हो इस प्राइस रेंज में बढ़िया सा डिस्प्ले यहाँ पर ऑफर कर रहा है। और एक चीज के मामले में जो फोन है वह जबरदस्त रहने वाला है, जो है बैटरी बैकअप। भाई बैटरी बैकअप लेकर आपको ये जो फोन है निराश नहीं करेगा। मैं तो कहने वाला हूँ ये जो फोन है भाई सेवन थाउजेंड रुपीज में एक ऑलराउंडर फोन रहने वाला है। आप जरूर इस फोन को परचेस कर लीजिए, आपको निराश नहीं करेगा। फिर भी आपको कैसा लगा ये फोन आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन अलग-अलग रहता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, मेरा समझाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो। आपका एक लाइक इस वीडियो को बूस्ट करने के लिए बहुत ज्यादा मदद करता है। ऐसे वीडियो देखना चाहते हो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके रख दीजिए।